Hello friends, welcome to our YouTube channel Taiyariexamki. जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, तो आज हम कक्षा दसवीं की आप लोगों के सामने इतिहास, जिसे इंग्लिश में हिस्ट्री कहते हैं, का यूरोप में राष्ट्रवाद का क्वेश्चन आंसर लेके आए हैं। ओके, इकाई एक है और आप लोग इस क्वेश्चन आंसर देखने से पहले बुक को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि किताब पढ़ने से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में रहेंगे और उसके आंसर्स भी, ठीक है। तो चैप्टर समझने में आसानी हो जाएगा, तो क्वेश्चन आंसर भी आराम से बन जाएगा। ओके, आइए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, वस्तुनिष्ठ प्रश्न का क्वेश्चन नंबर पहला है, इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? तो इसका सिंपल सा आंसर है ग is the right answer, Europe. Okay, हम फेयर के तौर पर लाए हैं, फोर ऑप्शन रहता है बुक में, लेकिन यहाँ पे कौन आंसर सही होगा? तो ग, ग में क्या है? यूरोप। ओके, बुक का आप लोग खरीदेगा, वहाँ पे फोर आंसर रहेगा। ऑब्जेक्टिव में एक आंसर चूज करने का रहेगा आप लोगों का, लेकिन हम यहाँ पे एक आंसर ही दी हूँ। क्वेश्चन नंबर टू है, फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, बुर्बो वंश। ओके, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख, कार्बोनरी। क्वेश्चन नंबर फोर है, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन था? तो इसका भी उत्तर हो जाएगा ग, ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रेलिया नहीं है। Okay, Austria. Question number five है यहाँ पे, काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आप लोगों के पास, गैरीबॉल्डी पेशे से क्या था? तो इसका उत्तर हो जाएगा घ, नाविक। क्वेश्चन नंबर सेवन है आप लोगों के पास, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख is the right answer, Napoleon Bonaparte. Question number eight है आप लोगों के पास, जालवेरिन एक संस्था थी, जालवेरिन एक संस्था थी, किसकी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख, व्यापारियों की। किसकी? तो व्यापारियों की। आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पे क्या है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, बिस्मार्क। ओके, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन पे क्या है, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा घ, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख, यूनान का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अठारह सौ उनतीस ईस्वी की एड्रियानोपल की संधि किस देश के साथ हुई? तो इसका उत्तर हो जाएगा क, तुर्की। फिर देखिए यहाँ पे कुछ निम्नलिखित में रिक्त स्थानों को भरें। ओके, कुछ रिक्त स्थान है उसको भरना है। क्वेश्चन नंबर पहला है, रिक्त स्थान यहाँ पे होगा, सेडॉन के युद्ध में ही एक महाशक्ति के पतन पर दूसरी यूरोपीय महाशक्ति जर्मनी का जन्म हुआ। ओके, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू क्या है, सेडोवा का युद्ध किसके बीच हुआ? तो ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच हुआ। ओके, बीच हुआ था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, 1848 ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति ने मेटरनिख युग का भी अंत कर दिया। आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, क्या है, वेटिकन सिटी के राजमहल जहां ब्लैंक स्पेस के जगह पे पोप होगा रहते थे, जो इटली के ब्लैंक स्पेस के जगह पे एकीकरण से बचा बचा रहा। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पे, यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित करने के बाद बवेरिया के शासक कौन थे? तो ओटो थे, को वहां का राजा घोषित किया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो बुडापेस्ट है, एग्जाम में आ सकता है। अब देखिए यहाँ पे कुछ मिलान करना है कि निम्नलिखित समूहों का मिलान करेगा। पहला का है अ और समूह ब, ठीक है, दोनों में मिलान करना है। ये जो इधर हम दिए हैं बुक में आपको जहाँ तहाँ मिलेगा, लेकिन यहाँ पर हम आंसर के तौर पर बनाए हैं क्योंकि हम फेयर के तौर पर आप लोगों के सामने लाए हैं ताकि आप लोग भी फेयर कर सको अच्छे तरीके से कॉपी में। और जब फेयर करोगे तो राइटिंग अच्छा हो जाएगा, फेयर करते वक्त समझ में भी आएगा और क्वेश्चन कुछ कुछ याद भी रहेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला है इसका, मेजनी। मेजनी कहाँ का था? तो इसमें ख is the right answer book में, तो इटली का। फिर हीगल कहाँ का रहने, सॉरी हीगल कौन था? तो बुक में क आंसर रहेगा दार्शनिक। फिर बिस्मार्क कौन था? तो घ is the right answer German chancellor. फिर विक्टर इमानुअल क्या था? तो ग इज द राइट आंसर राजनीतिज्ञ। यहाँ पे दे दिए हैं क्योंकि बुक में ये सभी आंसर दिया गया है, अगर आप लोगों के पास बुक होगा तो मिला सकते हैं। देखिए यहाँ पे दूसरा है समूह अ और समूह ब का मिलान करना है। तो देखिए पहला है वियना सम्मेलन कब हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा घ।
1815 ईस्वी में। फिर दूसरा है मेटरनिख का पतन कब हुआ था? तो ग इज़ द राइट आंसर 1848 ईस्वी में। फिर इटली एकीकरण कब हुआ था? तो क इज़ द राइट आंसर अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। फिर फोर है सेडोन युद्ध कब हुआ था? तो ख इज़ द राइट आंसर अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। ओके, आइए हम लोग चलते हैं अब इसका थ्री पे। थ्री पे क्या क्या मिलान करना था उसे भी देख लेते हैं। समूह अ और समूह ब में मिलान करना है आप लोगों को। तो आइए हम लोग देखते हैं क्या है। पहला है यहाँ पे कोसुथ, जो इसका उत्तर हो जाएगा ख, हंगरियन राष्ट्रवादी नेता था। दूसरा है एड्रियानोपल की संधि, तो ग इज़ द राइट आंसर अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। फिर थ्री है यूनान की स्वतंत्रता, तो घ इज़ द राइट आंसर अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। फिर फोर है पोलैंड में आंदोलन का क्वेश्चन, इसका हो जाएगा आंसर क अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न पे। हम संपूर्ण पाठ का हल देने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत ही बेनिफिट होने वाला है आप लोगों को। साथ में यह भी बताया जाएगा कि एग्जाम में आने वाले वीवीआई क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। देखिए यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्न कौन बीस, बीस शब्दों में उत्तर दें। ये जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होता है इसे बीस शब्दों में उत्तर दिया जाता है। तो आइए देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर पहला क्या है, राष्ट्रवाद क्या है? तो इसका उत्तर यहाँ से है, राष्ट्रवाद एक ऐसी भावना है जो किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक या सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों में एकता बनाता है, राष्ट्रवाद कहलाता है। जो सामाजिक परिवेश में एकता बनाने का काम करता है या किया जाता है तो वह राष्ट्रवाद कहलाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे आप लोगों के पास, मेजनी कौन था? तो इसका उत्तर हो जाएगा मेजनी साहित्यकार, गणतांत्रिक विचारों का समर्थक और योग्य सेनापति था, लेकिन वह तत्कालीन राजनैतिक परिस्थितियों की बेहतर समझ नहीं रखता था, अतः उसमें आदर्शवादी गुण अधिक और व्यवहारिक गुण कम थे। ठीक है, आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। लघु अति लघु उत्तरीय प्रश्न का क्या है, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी? तो उत्तर हो जाएगा दक्षिणी जर्मनी के कैथोलिक बहुल राज्यों की प्रतिनिधि सभा, जिसे क्या कहते थे? तो डायट कहते थे, ओके, जिंदा थी, जहां सभी मिलते थे, परंतु उनमें जर्मन राष्ट्रवाद की भावना का अभाव था, जिसके कारण एकीकरण का मुद्दा उनके समक्ष नहीं था। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आते रहता है ये प्रश्न। ठीक है, देखिए मेटरनिख युग क्या है? तो उत्तर हो जाएगा मेटरनिख युग एक ऐसा युग है कि सन 1815 ईस्वी के वियना सम्मेलन की मेजबानी ऑस्ट्रिया के चांसलर, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, ऑस्ट्रिया का चांसलर कौन था? तो मेटरनिख था। यहाँ से क्वेश्चन आते रहता है, ने किया। अतः वियना सम्मेलन के माध्यम से यूरोप में नेपोलियन युग का अंत और मेटरनिख युग की शुरुआत होती है। आइए चलते हैं अब हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न पे। अति लघु उत्तरीय प्रश्न समाप्त हो चुका है आप लोगों का, सारे क्वेश्चन करवा रही हूँ। देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न का कितना शब्द में आंसर देना होता है, तो लगभग साठ शब्दों में उत्तर देना होता है। तो आइए देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर वन पे। 1848 के फ्रांसीसी क्रांति के कारण क्या थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा लुई फिलिप एक उदारवादी शासक था, परंतु बहुत अधिक महत्वाकांक्षी था। उसने अपने विरोधियों को खुश करने के लिए स्वर्णिम मध्यवर्गीय नीति का अवलंबन करते हुए सन 1840 में गीजो को प्रधानमंत्री नियुक्त किया। सुधारवादियों ने 22 फरवरी 1848 ईस्वी को पेरिस में थियर्स के नेतृत्व में एक विशाल भोज का आयोजन किया। जगह-जगह अवरोध लगाए गए और लुई फिलिप को गद्दी छोड़ने पर मजबूर किया। ठीक है, मजबूर किया गया तथा यह तब 24 फरवरी को लुई फिलिप ने गद्दी का त्याग किया और इंग्लैंड चला गया। ओके, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे। अगर आप लोग बुक पढ़े होंगे तो अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा, और किसी कारण बस बुक नहीं पढ़ पाते हैं तो वीडियो को दो बार जरूर देखिएगा, और फेयर के तौर पर जिस तरह से हम प्रस्तुत किए हैं उस तरह से आपके कॉपी में भी बना हुआ रहना चाहिए, और एक बार आप उसे पढ़ के रिवीजन जरूर कीजिएगा तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से होगी। ठीक है, फिर देखिए इसका क्वेश्चन नंबर टू क्या है, लघु उत्तरीय प्रश्न का, इटली जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की भूमिका क्या थी? देख लीजिए हाईलाइटेड क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसे आप लोग दिमाग में बसा लीजिए या इसे आप लोग समझ लीजिए या अपना जिस तरह से याद करते हैं उस तरह से याद कर लीजिए कि इटली जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की भूमिका क्या थी। तो इसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों के पास, इटली जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की भूमिका निम्न है। सबसे पहले इटली की बात करें तो 1830 की फ्रांसीसी क्रांति के प्रभाव से इटली भी अछूता नहीं रह सका और यहाँ भी नागरिक आंदोलन शुरू हो गए। मेजनी ने इन नागरिक आंदोलनों का उपयोग करते हुए उत्तरी और मध्य इटली में एकीकृत गणराज्य स्थापित करने का प्रयास किया, लेकिन ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख द्वारा राष्ट्रवादी नागरिक आंदोलनों को दबा दिया गया और इसी बीच मेजनी को इटली से पलायन करना पड़ा एवं जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया ने अपने सैन्य शक्ति को बढ़ाकर जर्मनी का साथ दिया और वह विजयी घोषित हुआ। अतः ऑस्ट्रिया की अहम भूमिका रही। ठीक है, देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री पे क्या है लघु उत्तरीय प्रश्न का। यूरोप में राष्ट्रवाद को फैलाने में नेपोलियन बोनापार्ट किस तरह सहायक हुआ? तो उत्तर हो जाएगा, यूरोप में राष्ट्रवाद को फैलाने में नेपोलियन बोनापार्ट इस तरह से सहायक हुआ कि यूरोप के कई राज्यों में नेपोलियन के अभियानों द्वारा नवयुग का संदेश पहुंचा। नेपोलियन ने जर्मनी और इटली के राज्यों को भौगोलिक नाम की परिधि से बाहर कर उसे वास्तविक एवं राजनैतिक रूपरेखा प्रदान की, जिससे इटली और जर्मनी के एकीकरण का मार्ग प्रशस्त हुआ। दूसरी तरफ नेपोलियन की नीतियों के कारण फ्रांसीसी प्रभुता और आधिपत्य के विरुद्ध यूरोप में देशभक्तिपूर्ण विक्षोभ भी जगा। इस तरह से यूरोप में राष्ट्रवाद को फैलाने में नेपोलियन बोनापार्ट सहायक हुआ। ओके, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे क्या है। फोर है, गैरीबॉल्डी के कार्यों की चर्चा करें। वीवीआई क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, गैरीबॉल्डी एक महान क्रांतिकारी सशस्त्र सशस्त्र क्रांति के द्वारा दक्षिणी इटली के रियासतों के एकीकरण तथा गणतंत्र की स्थापना करने का प्रयास कर रहा था। वे पेशे से एक नाविक था। क्या था? तो एक नाविक था। एग्जाम में आता है कि गैरीबॉल्डी पेशे से क्या थे? तो वो एक नाविक थे। ओके, एवं मेजनी के विचारों का समर्थक था, पर बाद में काउंट काबूर के प्रभाव के आ, प्रभाव में आकर वे संवैधानिक राजतंत्र का पक्षधर बन गया। गैरीबॉल्डी ने अपने कर्मचारियों तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सशस्त्र सेना बनाई। उसने अपने सैनिकों को लेकर इटली के दो प्रांत सिसिली तथा नेपल्स, इटली के दो प्रांत कौन कौन थे? तो सिसिली तथा नेपल्स पर आक्रमण करवा दिए। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है लघु उत्तरीय प्रश्न का कि विलियम प्रथम के बगैर जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क के लिए असंभव था, कैसे? ये भी वीवीआई क्वेश्चन है, देखिएगा आप लोग अच्छे तरह से। उत्तर हो जाएगा, विलियम प्रथम के बगैर जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क के लिए असंभव था, क्योंकि जब फ्रेडरिक का देहांत हो गया और उसका भाई विलियम प्रशा का शासक बना विलियम राष्ट्रवादी विचारों का पोषक था। उन, उसके सुधारों के फलस्वरूप जर्मनी में औद्योगिक क्रांति की हवा यानी कि गति तेज हो गई। साथ ही कई संरचनाओं में भी बहुत सुधार हुआ, जिससे जर्मन राष्ट्रों को एकता के सूत्र में बंधने के प्रयास तेज हुए। ठीक है, विलियम प्रथम ने एकीकरण के उद्देश्यों को ध्यान में रखकर एक महान कूटनीतिज्ञ व्यक्ति जो कि बिस्मार्क था, कूटनीतिज्ञ कौन था? तो बिस्मार्क था, उसको अपना चांसलर यानी कि प्रधानमंत्री नियुक्त किया। परिणामतः जब विलियम प्रथम जर्मनी का एकी जर्मनी का एकीकरण के लिए बिस्मार्क को अपना चांसलर नहीं बना बनाता तो सॉरी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बिस्मार्क को अपना चांसलर नहीं बनता तो शायद जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क के लिए असंभव था। आइए अब हम लोग चलते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पे, जो कि पाँच या छः है। ओके, उसे भी हम लोग देख लेते हैं वीडियो में। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लगभग 150 शब्दों में उत्तर दें। का क्वेश्चन नंबर पहला है, इटली के एकीकरण में मेजनी काबूर और गैरीबाल्डी के योगदानों को बतावें। इसका उत्तर हो जाएगा, इटली के एकीकरण में मेजनी, काबूर और गैरीबाल्डी के योगदानों का वर्णन निम्न है। आइए देख, मेजनी अपनी पराजय के बाद भी हार नहीं मानी। सन 1831 में उसने यंग इटली नामक संस्था की स्थापना की, जिसने नवीन इटली के निर्माण में महत्वपूर्ण भाग लिया। इसका उद्देश्य इटली प्रायद्वीप से विदेशी हस्तक्षेप समाप्त करना तथा संयुक्त गणराज्य स्थापित करना था। सन 1834 में, फिर देखिए, सन 1834 में यंग यूरोप नामक संस्था का गठन कर मेजनी ने यूरोप के अन्य देशों में चल रहे राष्ट्रीय आंदोलन को भी प्रोत्साहित किया। काबूर एक सफल कूटनीतिज्ञ एवं राष्ट्रवादी था। वह इटली के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा ऑस्ट्रिया को मानता था। अतएव उसने ऑस्ट्रिया के पराजित करने के लिए फ्रांस के साथ दोस्ती कर दोस्ती का हाथ बढ़ाया। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अठारह सौ तिरपन से चौवन, यहाँ पे इस तरह का होगा, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे अठारह सौ तिरपन से चौवन के क्रीमिया युद्ध में कावूर ने फ्रांस की ओर से युद्ध में सम्मिलित होने की घोषणा कर दी, जबकि इसके लिए फ्रांस ने किसी प्रकार का आग्रह भी नहीं किया था। इसका प्रत्यक्ष लाभ कावूर को प्राप्त हुआ। दक्षिण इटली के जीते गए क्षेत्र को बिना किसी संधि के गैरीबाल्डी ने विक्टर इमैनुअल को सौंप दिया। गैरीबाल्डी को दक्षिणी क्षेत्र में शासक बनने का प्रस्ताव विक्टर इमैनुअल द्वारा भी दिया गया, परंतु उसने इसे अस्वीकार कर दिया। वह अपनी सारी संपत्ति को राष्ट्र के नाम समर्पित कर साधारण किसान बन गया बन गया। त्याग और बलिदान की इस भावना के कारण गैरिबाल्डी के चरित्र को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान खूब प्रचारित किया गया। ओके, आइए अब हम लोग चलते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का क्वेश्चन नंबर टू पे क्या है। जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का वर्णन करें। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन है, बहुत आता है एग्जाम में, ये भी वी आई क्वेश्चन है, इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। फर्स्ट चैप्टर से तो एग्जाम में आते ही रहता है। इसका उत्तर हो जाएगा, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का वर्णन निम्न है। बिस्मार्क जो जर्मन डायट में प्रशा का प्रतिनिधि हुआ करता था, प्रारंभ से ही हीगेल के विचारों से प्रभावित था और जर्मन संसद यानी कि डायट में अपनी सफल कूटनीति का लगातार परिचय देता आ रहा था। वह निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करते हुए जर्मनी के एकीकरण के प्रयास में जुट गया। यह उसकी कूटनीतिक सफलता थी, चाहे कि चाहे उदारवादी राष्ट्रवादी हो या कट्टरवादी राष्ट्रवादी, सभी उसे अपने विचारों का समर्थक समझते थे। बिस्मार्क जर्मन एकीकरण के लिए सैन्य शक्ति के महत्व को समझता था, अतः इसके लिए उसने रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किया। यहाँ से क्वेश्चन बनता है फ्रेंड्स कि रक्त की रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था, तो बिस्मार्क ने। इसका तात्पर्य, कहने का अभिप्राय, इसका मतलब था कि सैन्य उपायों से ही जर्मन का एकीकरण संभव था। उसने अपने देश में अनिवार्य सैन्य सेवा लागू कर दी। कालांतर में उसने 1830 के ऑस्ट्रिया प्रशा संधि का विरोध करना शुरू किया, जिसमें प्रशा के नेतृत्व में जर्मनी का एकीकरण नहीं किया जाना था। इस कारण अब प्रशा के नेतृत्व में जर्मन एकीकरण की भावना जोर पकड़ने लगी। ठीक है, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री पे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का क्या है, राष्ट्रवाद के उदय के कारणों एवं प्रभाव की चर्चा करें का इसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों के पास। राष्ट्रवाद के उदय के कारणों एवं प्रभाव की चर्चा निम्न है। राष्ट्रवाद की भावना का बीजारोपण यूरोप में पुनर्जागरण के काल से ही हो चुका था, परंतु सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति से यह उन्नत रूप से प्रकट हुई। उन्नीसवीं शताब्दी में तो यह उन्नत एवं आक्रामक रूप में सामने आई। इसके कारण भी यथेष्ट थे और परिणाम भी युगांतकारी रहे। नेपोलियन के पतन के बाद यूरोप की विजयी शक्ति ऑस्ट्रिया के राजधानी वियना में 1815 ईस्वी में एकत्र हुई, जिनका उद्देश्य यूरोप में पुनः उसी व्यवस्था को स्थापित करना था जिसे नेपोलियन के युद्धों और विजयों ने अस्त व्यस्त कर दिया था। ओके, आइए चलते हैं हम लोग इसके आगे क्या है। परंतु इसमें भाग लेने वाले राजनयिक इस बात को देख सकने में असमर्थ रहे कि जनतंत्र और राष्ट्रवाद की नई शक्तियां राजनीति को निर्धारित करने वाले नए तत्वों के रूप में उभर रही थी। ठीक है, आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे क्या है। फोर है, जुलाई 1830 की क्रांति का विवरण दें। तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा, चार्ल्स दसवां एक निरंकुश एवं प्रतिक्रियावादी शासक था जिसने फ्रांस में उभर रही राष्ट्रीयता तथा जनतंत्रवादी भावनाओं को दबाने का कार्य किया। उसने अपने शासनकाल में संवैधानिक लोकतंत्र की राह में कई गतिरोध उत्पन्न किए। उसके द्वारा प्रतिक्रियावादी पोलिग्ने को प्रधानमंत्री बनाया गया। पोलिग्नेक ने पूर्व में लुई अठारहवें द्वारा स्थापित समान नागरिक संहिता के स्थान पर शक्तिशाली अभिजात्य वर्ग की स्थापना तथा उसे विशेषाधिकारों से विभूषित करने का प्रयास किया। उसके इस कदम को उदारवादियों ने चुनौती तथा क्रांति के विरुद्ध षड्यंत्र समझा। प्रतिनिधि सदन एवं दूसरे उदारवादियों ने पोलिग्ने के विरुद्ध गहर, गहरा असंतोष प्रकट किया। चार्ल्स दसवां ने इस विरोध के प्रतिक्रिया स्वरूप 25 जुलाई 1830 ईस्वी को चार अध्यादेशों द्वारा उदार तत्वों का गला घोटने का प्रयास किया। इन अध्यादेशों के विरोध में पेरिस में क्रांति की लहर दौड़ गई और फ्रांस में 28 जून 1830 ईस्वी से गृह युद्ध कब से 28 जून 1830 ईस्वी से गृह युद्ध आरंभ हो गया। इसे ही जुलाई 1830 ईस्वी की क्रांति कहते हैं। परिणामतः चार्ल्स दसवां, देखिए यहाँ पे दस लिखा हुआ है, इसको दसवां पढ़ा जाता है। ओके, चार्ल्स दसवां फ्रांस की राजगद्दी त्याग कर इंग्लैंड पलायन कर गया और इस प्रकार फ्रांस में बुर्बो वंश के शासन का अंत हो गया। आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्या है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का, यूनानी स्वतंत्रता आंदोलन का संक्षिप्त विवरण दे। वीवीआई क्वेश्चन है, एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आते रहता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, यूनानी स्वतंत्रता आंदोलन का संक्षिप्त विवरण निम्न है।
फ्रांसीसी क्रांति से यूनानियों में राष्ट्रीयता की भावना की लहर जागी, क्योंकि धर्म, जाति और संस्कृति के आधार पर इनकी पहचान एक थी। फलतः तुर्की शासन से स्वयं को अलग करने के लिए आंदोलन चलाए जाने लगे। इसके लिए इन्होंने हितेरिया फिलाइक नामक संस्था की स्थापना ओडेशा नामक स्थान पर की। इसका उद्देश्य तुर्की शासन को यूनान से निष्कासित कर उसे स्वतंत्र बनाना था। क्रांति के नेतृत्व के लिए यूनान में शक्तिशाली मध्यम वर्ग का भी उदय हो चुका था। यूनान सारे यूरोप वासियों के लिए प्रेरणा एवं सम्मान का पर्याय था, जिसकी स्वतंत्रता के लिए समस्त यूरोप के नागरिक अपनी सरकार की तटस्थता के बावजूद भी उद्यत थे। इंग्लैंड का महान कवि, देखिए यहाँ से भी भी आई है, क्या हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे देखिए, इंग्लैंड का महान कवि लॉर्ड बायरन यूनानियों की स्वतंत्रता के लिए यूनान में ही शहीद हो गया। इससे यूनान की स्वतंत्रता के लिए संपूर्ण यूरोप में सहानुभूति की लहर दौड़ने लगी। इधर रूस भी अपनी साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा तथा धार्मिक एकता के कारण यूनान की स्वतंत्रता का पक्षधर था। ओके, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि वीडियो समाप्त हो चुका है, अब चैप्टर भी समाप्त हो चुका है। अब मिलते हैं हिस्ट्री के दूसरे चैप्टर के साथ, ठीक है। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम टेंथ क्लास के सोशल साइंस का सभी चैप्टरों का इसी टाइप का फेयर के तौर पर क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड करने वाली हूँ। साथ ही साथ यह भी बताऊंगी कि उसमें वी वी आई क्वेश्चन कौन से है, एग्जाम में कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं। तो ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, आप लोग खुद फेयर करके बनाइएगा तो पता चलेगा कितना मेहनत लगता है। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video, have a nice day.